पाँच मिनट से भी कम लगेगा आपको bootable pendrive बनाने के लिए। और इस वीडियो में हम दो स्टेप आपको बताएंगे जिससे आप बहुत ही आसानी से, बहुत जल्दी से आप bootable pendrive को बनाकर अपने पीसी या लैपटॉप को आप आसानी से फॉर्मेट कर सकते हैं। दोस्तों, लैपटॉप या पीसी को अगर आप फॉर्मेट करवाते हैं किसी दूसरे के थ्रू या मार्केट में लेके आप जाते हैं तो आपका समय भी बर्बाद होता है और पैसा भी। तो ये बहुत ही जेन्युइन तरीका है, बहुत ही आसान तरीका है। मात्र एक पेन ड्राइव के थ्रू आप अपने पीसी और लैपटॉप को दोनों को फॉर्मेट कर सकते हैं अपने घर पर ही। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश वर्मा और आप देख रहे हैं। तो चलिए लैपटॉप की स्क्रीन पे चलते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने पीसी या लैपटॉप में अपने पेन ड्राइव को इंसर्ट कर लेना है। तो हमने पेन ड्राइव को इंसर्ट कर लिया है और आपको हम दिखाते हैं कि यहाँ पे हमने bootable pendrive को पहले ही बना लिया है और इसका सारा प्रोसेस हम फिर से जानेंगे। दोस्तों, पेन ड्राइव को इंसर्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार पे टाइप करना है और यहाँ पे आपको लिखना है CMD। CMD जैसे आप लिखेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। आपको यहाँ पे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक कर देना है और जैसे आप क्लिक करेंगे आपको ये पॉपअप खुल के आएगा, यस कर देना है। उसके बाद इस प्रकार से विंडो ओपन होके आ जाएगी। तो यहाँ पे जितने भी हम कमांड डालेंगे आपको उसको ध्यान से देखना है और उसके बाद इसी प्रकार से आपको वर्क करना है। ज़्यादा टाइम का प्रोसेस नहीं है, बस दो मिनट का है प्रोसेस। आप इसको पूरा वीडियो को पूरा अच्छे से देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो फटाफट से हम कमांड को टाइप करते चलते हैं और आपको ध्यान देना है बस। सबसे पहला कमांड है डिस्क पार्ट। डिस्क पार्ट में स्पेस नहीं रहेगा, आपको इंटर प्रेस कर देना। उसके बाद आपको लिखना है लिस्ट डिस्क। उसके बाद इसमें लिस्ट डिस्क में दोस्तों स्पेस होना ज़रूरी है और उसके बाद आपको इंटर प्रेस कर देना है। आपके पीसी में जितने भी ड्राइव रहेंगे वो आपके सामने शो होके आ जाएंगे। हमारे लैपटॉप में जो है दो सौ अड़तीस जी बी का जो है ये एस एस डी है और नीचे जो है पेन ड्राइव हमने इंसर्ट किया है डिस्क वन करके, यहाँ पे उनतीस जी बी का है। आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि डिस्क वन जो लिखा है वही हमको सेलेक्ट करना है। तो उसके लिए कम, कमांड क्या रहेगा, select disk one, select disk one. उसके बाद आपको इंटर प्रेस कर देना है। अगला कमांड है क्लीन, फिर से इंटर प्रेस करेंगे और उसके बाद अगला कमांड है क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी, क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी फिर से इंटर कर देना है। और उसके बाद आपको अगला कमांड है format F S equal to N T F S space, उसके बाद क्विक, क्योंकि हमको जल्दी से लेना है तो इसके इसके लिए आपको क्विक लिखना ज़रूरी है, नहीं तो थोड़ा सा स्लो फॉर्मेट होगा, बस इतना ही फ़र्क है। ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 20 सेकंड का टाइम एक्स्ट्रा आपको लग सकता है अगर आप क्विक नहीं लिखते हैं तो। उसके बाद हमको इंटर प्रेस कर देना है। तो ये देखिए हमारी पेन ड्राइव जो है बूटेबल बन रही है। तो ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कुछ सेकंड लगेंगे। उसके बाद ये पेन ड्राइव जो है बूटेबल बन के रेडी हो जाएगी। दोस्तों वीडियो को हम थोड़ा सा फॉरवर्ड कर दे रहे हैं। यहाँ पे देखिए हमारी पेन ड्राइव जो है हंड्रेड परसेंट फॉर्मेट हो चुकी है। और उसके बाद हमको अगला कमांड जो लिखना है वो लिखना है एक्टिव, एक्टिव, उसके बाद इंटर कर देना है। उसके बाद असाइन हमको कर देना है, इस पेन ड्राइव को असाइन कर देना, A S S I G N assign. ये देखिए दोस्तों यहाँ पे पॉपअप खुल के आ गया है कि हमारी पेन ड्राइव जो है वो पूरी तरीके से बूटेबल बन चुकी है। और अगला कमांड हम यहाँ पे एग्जिट कर देंगे, एग्जिट प्रेस कर देना है बस। अब इस, इस विंडो को आपको क्लोज कर देना है। तो चलिए दोस्तों हम आपको दिखा दे रहे हैं कि हमारी bootable pendrive बन गई है कि नहीं। यहाँ पर देख सकते हैं ये पेन ड्राइव हमारी पूरी तरीके से बूटेबल बन। इस पेन ड्राइव में आप चाहे तो Windows 7, 10, 11 कोई भी हो, विंडो 8.1 कोई भी, कोई सा भी आप आईएसओ फाइल इसमें कॉपी और पेस्ट कर देंगे और उसके बाद आपको अपने पीसी में लगा के फॉर्मेट कर देना है। और दोस्तों आपको दूसरा तरीका हम बता दे रहे हैं। सबसे पहले आप अपने पेन ड्राइव को इंसर्ट कर दीजिए और उसके बाद अपना computer खोल लीजिए। computer ओपन करने के बाद जो भी आपकी पेन ड्राइव लगी रहेगी, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो पेन ड्राइव है, आपको इस पेन ड्राइव को सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको इस पर राइट क्लिक कर देना है, इस पर राइट क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे फॉर्मेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ये दूसरा तरीका हम आपको बता रहे हैं दोस्तों। और यहाँ पे देख लीजिए इस पेन ड्राइव को हम ऑलरेडी बूटेबल बना चुके हैं। इसके लिए यहाँ पर देख लीजिए ये एन टी एफ एस दे रहा है, इस ऑप्शन पे देख लीजिए ये एन टी एफ एस दे रहा है। अगर ये पेन ड्राइव बूटेबल नहीं बनी होती तो यहाँ इसके स्थान पे आपको दिखाई देता फैट, ये वाला ऑप्शन, ये जो आपको दिखाई दे रहा है फैट थर्टी टू डिफ़ॉल्ट करके। ये कोई भी पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड आप फॉर्मेट करेंगे तो आपके सामने कुछ इसी प्रकार से रहेगा। तो आपको इस ऑप्शन को इस पर क्लिक करके एन टी एफ एस सेलेक्ट करना है, उसके बाद स्टार्ट पर क्लिक करके ओके कर देना है।
ये थोड़ा सा वक्त लेगा, उसके बाद ये पेन ड्राइव फॉर्मेट हो जाएगी। ये पेन ड्राइव हमारी जो है फॉर्मेट हो चुकी है। इस तरीके से भी आप बना सकते हैं bootable pendrive, बट इसमें एक प्रॉब्लम आती है। प्रॉब्लम दोस्तों ये आती है कि जैसे कुछ पेन ड्राइव में वर्क नहीं करती है। जैसे कि हमने सोनी का पेन ड्राइव जो हमारे पास है उसमें ये बहुत अच्छे तरीके से वर्क करता है, तो इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि ये वाला जो तरीका है ये थोड़ा सा कम वर्क करता है, इसमें गारंटी थोड़ा सी कम रहती है। लेकिन आपको जो हम पहला तरीका बताए हैं वो उसमें हंड्रेड परसेंट आपका bootable pendrive बन जाता है।